हलो दोस्तों, वेलकम टो Civil Engineer FBH, आज की वीडियो में guys हम discuss करेंगे Civil Engineering Interview Questions for Fresher Civil Engineers Part 2 पहला part मैंने इससे पहले upload किया हुआ है 2-3 दिन पहले मैं उसकी link आपको i button में दे रहा हूँ, आप उस वीडियो को भी जाके देखिए important questions मैंने उसमें भी discuss की हुए, तो यहां पर हम आते हैं इस वीडियो पर जो important questions मैंने यहां पर आज लिए हुए है वह आपके साथ मैं discuss करूँगा, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यह question याद हो जाएंगे और आप इन questions को अच्छी तरह से याद करोगे ताकि आगे जब आपका कोई interview होगा तो वहाँ पर आप आराम से उस interview को crack कर सकते हैं तो पहला question जो हमारा है minimum grade of concrete used in RCC तो minimum grade जो concrete का हम RCC में use करते हैं वह है M20 तो दोस्ते आपको अगर कोई question पूछेगा M15 concrete जो है वह use होती है RCC के लिए तो आप बलोगे नहीं M15 concrete नहीं use होती है M20 और M20 से उपर M25, M30, M35 यही concrete use होती है RCC में उसके बाद दूसरा question slope of staircase according to IS code IS code के हिसाब से हम staircase जो बनाते हैं उसका slope कितना हम maximum रखते हैं तो हम slope कितना रखते हैं दोस्तों उसके बाद है what are the dimensions of concrete cube used in compressive test of concrete concrete का जो compressive test हम करते हैं तो उसके लिए हमको cube use करनी पड़ती है जो हम 3 दिन, 7 दिन और 28 दिन के बाद उनको compressive test करते हैं तो उसके cube का क्या dimensions होता है तो 150 x 150 x 150 mm या 15 cm x 15 cm x 15 cm के cube को हम use करते हैं उसके बाद अगला question जो हमारा है name of machine used for compressive test of concrete concrete के compressive test में concrete के cube को तोड़ने के लिए compressive strength उसकी देखने के लिए कौन सी machine हम use करते हैं UTM universal testing machine उसको कहते है उसके बाद दोस्तों हमारे पास एक और question है which type of bond is best for masonry works masonry के काम के लिए कौन सा bond important होता है कौन सा bond में strength ज्यादा होती है तो वह bond होता है दोस्तों English bond English bond में अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगा किस तरह का होता है flammish bond वह सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा किस तरह के bond ये होते हैं तो यहाँ पर आपको याद रखना होगा English bond इसकी strength maximum होती है उसके बाद दोस्तों हमारा जो अगला question है वह है what is the volume of one bag of cement एक bag cement का जो है उसकी volume कितनी होती है 0.0347 meter cube उसके बाद दोस्तों अगला question जो हमारा है यह important question है how much binding wire is used in rebar binding तो हम किसी construction site पर काम कर रहे है तो हमको कितना binding wire वहाँ पर use होगा तो यह किस हिसाब से निकाला जाता है दोस्तों आपको 1% of total quantum of steel अगर आप 1 ton steel का use कर रहे हो मतलब 1000 kg steel का use कर रहे हो तो उसके लिए आपको 10 kg binding wire लगती है तो मतलब 1% आपको binding wire use करनी पड़ती है 1 quintal के लिए मतलब 100 kg के लिए 1 kg binding wire use होती है 1000 kg के लिए 10 kg binding wire हम use करते है यह important question है यह आपको याद रखना पड़ेगा आपको कहीं भी यह पूशा जा सकता है उसके बाद what is the formula for calculation of weight of steel bar तो steel bar की weight के लिए जो important formula है वह है जिससे हम यह calculate करते है तो वह है d2 divided by 162.2 into L तो d यहाँ पर होता है diameter of bar कितने mm की bar है वह mm में उसके बाद L जो होती है length of bar in meters यह meter में होती है यह meters में होती है diameter जो होता है उसके बाद आखरी question आज की वीडियो का हमारा pH value of water use for curing curing जो हम concrete की करते है उसके लिए pH कितना होना चाहिए दोस्तों आपको यह याद होना चाहिए कि वह potable water होना चाहिए जो drinking water type का water है वहिसाई water हमको use करना चाहिए curing के लिए और उसका pH होना चाहिए 6 और उसके बाद वह water उसमें chlorides नहीं होने चाहिए क्योंकि chlorides की वजए से corrosion होने का खत्रा होता है तो यह कुछ important questions थे जो हमने इस वीडियो में discuss किये अगली वीडियो में कुछ और important questions हम interview वाले discuss करेंगे आप चैनल पर बने रहे हैं चैनल को subscribe कीजिए अपने दोस्तों के साथ वीडियो को share कीजिए और like कीजिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो thank you दोस्तों आज की वीडियो के लिए